दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से फिर से एक बार Christopher Marlowe का फेमस ड्रामा Doctor Faustus को एक नए नज़रिए से डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, आपको काफ़ी सारी नई चीज़ें जानने को मिलेगी इस वीडियो में, मतलब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी क्रिटिकल थिंकिंग को एनहेंस करेगी। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में। एक हिस्टोरिकल कैरेक्टर था डॉक्टर जॉन फॉस्टस का। कहा जाता है ये एक सेल्फ प्रोक्लेम्ड मैजिशियन था, यानी जो लोग जादू टोना करते हैं उनमें शुमार था। ये सब चीज़ों से उस वक्त यानी एलिजाबेथन लोगों को बड़ा डर लगता था। कैथोलिक्स हो या प्रोटेस्टेंट्स, किसी को भी ये काला जादू ऐसी चीज़ें करने वाले लोग कुछ खास पसंद नहीं थे, क्योंकि बहुत रिलीजियस क्लाइमेट था। प्रोटेस्टेंट्स और कैथोलिक्स के बीच में ज़रूर लड़ाई चल रही थी, उथल-पुथल चल रही थी, लेकिन फिर भी किसी एक रिलीजन में लोग मानते थे। और इसी चीज़ का एडवांटेज लेते हुए मार्लो ने इस प्ले में आप देखोगे Doctor Faustus का कैरेक्टर लिखा। जब आप इस प्ले को सीरियसली पढ़ोगे तो देखोगे कि मार्लो का झुकाव प्रोटेस्टेंट्स की तरफ कुछ ज़्यादा था। प्ले में एक मौका ऐसा आता है जब कैथोलिक चर्च का एक पोप होता है जिसको परेशान करता है Doctor Faustus. ऐसा माना जाता है कि मार्लो ने जानबूझकर ऐसा सीन डाला था ताकि वो बता सकें अपनी ऑडियंस को कि उनका झुकाव प्रोटेस्टेंट्स की तरफ है। वैसे तो इंग्लैंड में शांति थी, लेकिन उस वक्त बोलबाला था इन प्रोटेस्टेंट्स का, जो बड़ा खुश हो रहे थे कि पोप को परेशान करने के लिए देखो Doctor Faustus ने जादू का यूज़ किया। लेकिन इस प्ले को पढ़ते वक्त आप ये मत सोचना, एक बात ध्यान में रखना, ये किसी भी तरह से हमें ये नहीं सिखाता कि धर्म से दूर चले जाओ, बल्कि अगर तुमने धर्म की उपेक्षा की तो तुम्हें क्या-क्या झेलना पड़ सकता है, इस बात की चेतावनी देता है। ज्ञान अच्छा है, लेकिन अंधे होकर अगर तुम अपने क्रिएटर पर ही सवाल उठाओगे, उंगली उठाओगे या खुद क्रिएटर बनने की कोशिश करोगे तो तुम्हें कीमत चुकानी पड़ेगी डार्लिंग, चुकानी पड़ेगी। वैसे इस प्ले में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, एक फिलॉसफी जो आज भी मिस्ट्री बनी हुई है, क्या इंसान की कोई फ्री will है या सब कुछ पहले से तय है? उस वक्त एक बहुत ही फेमस फिलोसोफर थे जॉन कैल्विन। फिलोसोफर इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये उस वक्त एक प्रोटेस्टेंट धर्मशास्त्री हुआ करते थे, यानी धार्मिक चीज़ों के ऊपर लिखते थे। उन्होंने कहा था कि हर इंसान की डेस्टिनी भगवान ने पहले से तय कर दी है। जो पहले से तय कर दिया गया है वहाँ आप जाओगे ही जाओगे, रास्ता और सिचुएशन अपने आप तैयार हो जाएगी। ये ठीक से समझाने वाली चीज़ है, मैं आपको एंड में समझाऊंगा वीडियो ख़त्म करते करते। पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी बात थी उस वक्त की ऑडियंस के लिए, उस वक्त के ड्रामेटिस्ट के लिए, कि इतना बोल्डली रिलीजन पे कोई बोल सकता था क्या, जो मार्लो कर रहे थे। यानी जब मार्लो ने देखा था कि उनके आसपास मार्केट में भूत, पिशाच, चुड़ैल, इन सब पर बुक्स अवेलेबल थी, लेकिन फिर भी लोग इन सब चीज़ों पर डरते थे, इन सब चीज़ों से डरते थे क्योंकि साइंस ने इतनी प्रोग्रेस नहीं की थी। में एक एक्ट भी बना था ये जादू टोने पर, और रिलीजन पर ड्रामा लिखना भी कोई बहुत छोटा काम नहीं होता था, बहुत बड़ा काम होता था। बैन कर दिया था। ये मार्लो का लास्ट प्ले था जो रिलीजन पर परफॉर्म हो रहा था प्ले गाने से पहले। उसके बाद में इस सेंसिटिव टॉपिक पर कोई भी ड्रामा नहीं लिखा गया, मतलब इतना ओपनली नहीं परफॉर्म हुआ जैसे ये प्ले परफॉर्म हुआ था। जैसा मैंने बताया कि उस समय के लोगों को ये एल्केमी, एस्ट्रोलॉजी, मैजिक, इन सब चीज़ों पर बहुत यकीन था, इसलिए ये प्ले सक्सेसफुल हो गया। दूसरा ये था कि ये रिलीजन पर लिखा गया था। तीसरा एक हिस्ट्री को उठाता था। किसकी हिस्ट्री को उठाता था? जैसा मैंने शुरुआत में बताया कि Doctor Faustus नाम का एक जर्मन आदमी था, कहा जाता है कि जर्मनी के विटनबर्ग में वो रहता था। उसने सचमुच अपनी सोल का सौदा कर दिया था शैतान के साथ। इस बात पर किसी ने सवाल नहीं उठाया उस टाइम तक कि वाकई में सोल का सौदा हो सकता है या नहीं। मतलब बड़े-बड़े इंटेलेक्चुअल्स थे जैसे कि मार्टिन लूथर, वो कंडेम करते थे इस बात को। यानी इतने बड़े इंटेलेक्चुअल्स भी प्रोटेस्टेंट्स और एथलेटिक्स के झगड़े में उलझे हुए थे, लेकिन ये अंधविश्वास जैसी चीज़ों पर सोचने का किसी को भी टाइम नहीं था। आज हम बोलें कि ये तो अंधविश्वास वाली बात है कि तुमने सोल का सौदा कर लिया, ऐसे थोड़ी होता है सोल का सौदा। किसी ने देखा है शैतान को? नहीं, उस वक्त के लोग ऐसी चीज़ें जानते ही नहीं थे। जब जॉन फॉस्टस मरा, वो रियल Doctor Faustus जब मर गया, तो एक अफवाह मार्केट में फैल गई कि शैतान ने उसकी आत्मा ले ली, शैतान उसकी आत्मा लेकर चला गया। इसी का फायदा उठाते हुए जोहान स्पाइज नाम का एक बंदा था, उसने उसकी लाइफ पर बुक लिख दी और प्रिंटिंग प्रेस नई नई आई थी मार्केट में, तो बुक फेमस हो गई। 1587 में ये जर्मन लैंग्वेज में बुक आई दुनिया के सामने, बहुत फेमस हो गई। पर दो साल बाद या एक साल बाद में इंग्लिश में ट्रांसलेट होकर आ गई। मार्लो ने उस वर्क से यानी उस हिस्ट्री से ये मटेरियल उठाया जो कि काफ़ी हॉट टॉपिक था उस टाइम का। ये भी एक रीज़न था कि ये ड्रामा चल गया। जब इसको लिखकर तैयार कर लिया गया तो मार्लो की किस्मत थोड़ी ख़राब थी कि उस वक्त प्लेग की वजह से थिएटर्स को बंद कर दिया गया। लेकिन जब थिएटर्स रीओपन हुए तब तक मार्लो का मर्डर हो गया था अनफॉर्चुनेटली। लेकिन बाद में न जाने कितनी ही बार, दर्जनों बार इसको परफॉर्म करवा करवा के थिएटर वालों ने काफ़ी पैसे कमाए उस टाइम पर। लेकिन टाइम के साथ में ऐसी बैरन एज I theatres के लिए, ऐसी बंजर एज I कि घटती पॉपुलैरिटी की वजह से न जाने Doctor Faustus भुला दिया गया, न जाने कहाँ चला गया। लेकिन देखो अचानक फिर से, क्योंकि एक अच्छा लिटरेचर जो होता है टाइम the time उसमें इंटरेस्ट बढ़ता जाता है लोगों का, फिर से लोगों को इसमें इंटरेस्ट आया कि कुछ तो है इस ड्रामा में। आज लिटरेचर में इस ड्रामा को लिखने के बाद में जो भी कैरेक्टर्स आप देखते हो ना दोस्तों, ओवर एम्बिशियस कैरेक्टर्स, जैसे विक्टर फ्रैंकेनस्टीन का कैरेक्टर, वो मार्लो का एक्सपेरिमेंट था, उसी का रिजल्ट है जो ऐसे कैरेक्टर्स हमको देखने को मिलते हैं लिटरेचर में। अब एक बहुत काम की बात जो अभी तक मैंने बताई नहीं है, कितनी बार इस ड्रामा पे वीडियो बना चुका हूँ, कि ये प्ले हमें ज्ञान और बुद्धि में फ़र्क बताता है। ज्ञान और बुद्धि, नॉलेज और विजडम, देखने में दोनों सेम सी चीज़ लगती है, काफ़ी लोगों को इस इन दोनों में फ़र्क पता होगा। मैं दोनों में फ़र्क समझाता हूँ। ज्ञान यानी नॉलेज का मतलब होता है किसी भी सब्जेक्ट के बारे में जानकारी होना, फैक्ट्स, आंकड़े, सिद्धांत, इन सबको इकट्ठा करना नॉलेज है।
इस नॉलेज को आप किताबों से, टीचर्स से, इंटरनेट से बटोर सकते हो। वहीं बुद्धि इससे थोड़ी अलग होती है। विजडम एक ऐसी चीज़ होती है जो नॉलेज का सही तरीके से यूज़ करना, अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना, नए आइडियाज़ बनाना और सिचुएशन को समझना होता है। बुद्धि ज्ञान से बहुत अलग है। ज्ञान तो हमें इंटरनेट पर भी मिल जाता है, लेकिन क्या हम उसको यूज़ करना जानते हैं? यूज़ करना तो बुद्धि होती है ना। मतलब बुद्धि जो है वो ज्ञान को व्यवहारिक बनाने में मदद करती है। एग्जाम्पल देकर समझाऊं क्योंकि ऐसे समझ में नहीं आएगा। जैसे मान लो कि एक चेस का गेम है। अगर आप चेस के गेम के सारे रूल्स को अच्छे से जानते हो तो हम कह सकते हैं कि इस खेल के बारे में, शतरंज के गेम के बारे में आपको नॉलेज है। लेकिन वहीं अगर आप उन रूल्स का यूज़ करके एक मजबूत चाल चल सको जिससे आप जीत सको, तो हम ये कहेंगे कि आपको शतरंज खेलने की बुद्धि है। दोनों में वही फ़र्क है। एक का मतलब होता है सिर्फ जमा करना, दूसरे का मतलब होता है यूज़ करना। लेकिन जमा किए बिना आप यूज़ नहीं कर सकते किसी चीज़ को। ये मत समझना कि नॉलेज या ज्ञान एकदम बेकार चीज़ होती है। अगर ज्ञान नहीं होगा तो बुद्धि नहीं आएगी। बुद्धि हमेशा ज्ञान से ही पैदा होती है। ज्ञान होगा तभी बुद्धि आएगी। जब आपके पास में नॉलेज होगी नहीं तो आप कनेक्ट किसको करोगे, यूज़ किसको करोगे? बुद्धि तभी आएगी जब आपके पास में ज्ञान होगा। तो फॉस्टस की यही गलती हो गई, वो ज्ञान का प्यासा था, उसे सब कुछ जानना था, सब कुछ जो भी अवेलेबल हो सब जानना था। जब उसने जान लिया फिर उसने कहा कि इसके आगे क्या, इसके आगे ज्ञान पाने के लिए बुद्धि को पीछे छोड़ दिया उसने। उसने सोचा कि मैं तो काला जादू सीखूंगा, उससे मुझे पता चलेगा कि ये दुनिया कैसे काम करती है। यानी उसे बुद्धि की परवाह नहीं थी, उसे नॉलेज चाहिए थी। और बुद्धि उसे मिली एंड में, जब प्ले खत्म होने वाला था। वो बूढ़ा आदमी बार बार उससे कह रहा था, उसे एंड में समझ में आया कि बूढ़ा आदमी मुझसे बार बार कह रहा था, गुड एंजल मुझसे बार बार कह रही थी, वो शैतान मीफिस्टोफेलिस भी इशारे में मुझे कह रहा था, तुम्हारे पास नॉलेज है लेकिन बुद्धि तब आएगी जब तुम समझ पाओगे कि मैं जो कर रहा हूं वो गलत है। मैं एग्जाम्पल देकर समझाता हूं ना दोस्तों। जैसे अल्फ्रेड नोबेल का नाम आपने सुना होगा, वर्ल्ड में जो नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं जिनके नाम पर, उन्होंने डायनामाइट बनाने के बाद में, और ओपनहाइमर का नाम आपने सुना होगा जिन्होंने न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया था, उन्होंने न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के बाद में जो फीलिंग आई ना, उसको बुद्धि कहते हैं कि हमने नॉलेज से ऐसा बॉम्ब तो बना दिया, लेकिन बहुत बड़ा काम भी हो गया, लेकिन इससे सिर्फ दुनिया में तबाही होगी। जो एंड में रियलाइज हुआ उसको कहते हैं बुद्धि। तो इसलिए कहते हैं कि नॉलेज और विजडम में फ़र्क होता है, इस फ़र्क को समझो, जानो। Doctor Faustus की लाइफ में जो कुछ भी हुआ, ऐसा होने की सबसे बड़ी वजह थी उसका प्राइड। उसे लगने लगा था कि मुझसे पहले बड़े-बड़े फिलोसोफर्स आए, सबने एक लिमिट पर आकर अपने आप को रोक लिया या रुक गए। मुझे उनसे भी आगे जाना है। क्या पता मैं इस काले जादू को सीखकर देवताओं के लेवल लेवल पर चला जाऊँ, या हो सकता है भगवान भी बन जाऊँ। अरे भगवान बन जाऊँ तो बहुत बड़ी बात है। और ये जो विजडम है ये मुझे भगवान बनाने के रास्ते में आ जाएगी, यानी मुझे रोकेगी। तो विजडम को उसने रखा साइड में और नॉलेज के पीछे भागता रहा। लेकिन एक बार जब उसके हाथ में पावर आ जाती है तो वो क्या करता है, प्रैंक्स करता है। जो उसका मकसद था वो तो वो भूल गया, बेकार की चीज़ों में लग गया। उसे भगवान बनना था लेकिन वो बेकार की चीज़ों में लग गया। वो प्रैंक्स करता है, अपने दोस्तों को एंटरटेन करता है, वो भूल जाता है कि उसे भगवान बनना था। वैसे तो मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ, लेकिन दोस्तों एक बात, वो जॉन कैल्विन वाली बात मैं आपको बताता हूँ। देखो, उस वक्त दुनिया के सामने जॉन कैल्विन ने कहा, अपनी फिलॉसफी रखी कि ईश्वर ने पहले से सब कुछ तय कर दिया है, तो हमारी कोई फ्री विल नाम की चीज़ नहीं है। हम जो कुछ भी करते हैं ईश्वर की इच्छा से करते हैं, रास्ते अपने आप बनते चले जाते हैं। हम सोचते हैं कि हमारी फ्री विल है, लेकिन फ्री विल नाम की कोई चीज़ नहीं होती। अब उसी चीज़ को प्रूव करने के लिए मार्लो ने बार बार फॉस्टस को ऐसा दिखाने की कोशिश की है कि इसके पास में फ्री विल है। लेकिन साथ ही साथ अगर आप इस प्ले पर नज़र डालो गौर से तो बार बार मार्लो के सामने ऑप्शंस आते हैं। ऐसा नहीं है कि सही टाइम पर उसके सामने उसको अवेयर करने के लिए वो गुड एंजल नहीं आई, वो ओल्ड मैन नहीं आया, मेफिस्टोफिलिस ने उसको नहीं बोला, सब चीज़ें उसके सामने हुई, लेकिन फिर भी बार बार मार्लो ने उसे पीछे खींच लिया। बार फॉस्टस ईश्वर से माफ़ी मांगने जाता ही होता कि उसे मार्लो पीछे खींच लेते। जॉन कैल्विन की बात को साबित करने के लिए कि फ्री विल नाम की कोई चीज़ नहीं होती। लेकिन आज जॉन कैल्विन के इस आइडिया पर सवाल उठाया जा सकता है दोस्तों कि जब पहले से ही सब कुछ तय है तो हमें सज़ा किस बात की दी जा रही है? हम ये जो कोर्ट सिस्टम बनाकर सज़ा किसको दे रहे हैं? अगर भगवान की इच्छा है तो भगवान की इच्छा बोलकर छोड़ दो सारे क्रिमिनल्स को। इसी तरह से बहुत सारी बातें हैं इस प्ले के अंदर दोस्तों डिस्कस करने के लिए, वो किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही।
जब आपने ये वीडियो ख़त्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये एक नया नज़रिया, नया पॉइंट ऑफ व्यू जानने को मिला होगा इस प्ले के बारे में। दोस्तों ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो अभी तक इस प्ले के बारे में मैंने आपको नहीं बताई है। धीरे धीरे सब कुछ डिस्कस करेंगे। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो।